अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों। बच्चे, आज हमें पढ़ना है पाँचवीं जमात की उर्दू किताब। हमारा अनवान है आज का Apni Apni Karni, ठीक। पन पन काम, पन पन अमल, ठीक। परख, करनी, लुकमा, रूखा, नोश करना, मखमल, ये कुछ ऊपर दिए गए अल्फाज हैं, वही हमने पहले पढ़े हैं, ठीक। परख माने गो जांच, ठीक। तो करनी गई काम, लुकमा गो नवाला, बत म्योंड, ठीक। नोश करना गो पीना, रूखा गो सूखा, ठीक। मखमल गो मुलायम कपड़े, मुलायम कपड़ा, ठीक। हाथों से दो काम किए, एक अच्छा और एक बुरा। वो मुंह से दो बोल कहे, एक अच्छा और एक बुरा। वह भी जांचा जाएगा, वह भी परखा जाएगा। Apni Apni Karni का हर इंसान फल पाएगा, ठीक। तो दपा अल्लाह मियाँ ने इंसान को आज़ादी अता की है और अब उसकी मर्ज़ी है वो सही या गलत का इंतखाब करता है। इंसान अपने हाथों से अच्छा काम भी कर सकता है और बुरा काम भी कर सकता है। इंसान अपने मुंह से अच्छी बात भी बोल सकता है और गलत बात भी बोल सकता, कह सकता है, ठीक। दोनों चीज़ें इंसान के बस में हैं। रोज़ी जज़ा के दिन गलत और सही का फैसला होगा। जिसने जैसा कि जैसा क्या होगा, जैसा कि वो अच्छा, जिसने जैसा किया होगा उसको वैसा ही फल मिलेगा, ठीक। यानी जिसने अच्छा काम किया होगा उसको इनाम मिलेगा। अल्लाह बचाए, जिसने गलत काम किया होगा उससे सजा, उसको सजा मिलेगी, ठीक। ये है इसका मतलब। अब इंशाल्लाह इसके आगे हम कल पढ़ेंगे, ठीक।